स्रिमती डिम्पल यादव जी ये सरकार कर रही है यूवा नारी किसान और गरी यूवा सर आज देश का यूवा लगभग प्रतालिश प्रतिशत बेरोजगार है सर अगनीवीर जैसी योजनाय लाकर इस सरकार ने गाउं की अर्थ विवस्था को भी असर डालने का काम किया है सर अम सभी जानते हैं कि गाउं से जादातर लोग फौज में जाते हैं और गाउं की अर्थ विवस्था संभली रहती है सर लेकिन आज का नौजवान और युवा इस मुकाम पे पहुँच गया है कि उसको कोई भी नौकरी को लेकर वो अपने आपको सुरक्षत नहीं महसूस कर रहा है सर बहुत ही निराश है सर सर सरकारी नौकरियां यह सरकार नहीं दे पारी है सर समविदा पे नौकरी पहले मिलती थी युवाओं को सर लेकिन अब यह नौकरियां ठेके पे दी जा रही है सर मात्र आठ हजार रुपे प्रतिमा की नौकरी हमारा युवा करने को आज मजबूर है सर हमने देखा किस तरह इसराइल जाने के लिए इस देश का युवा मजबूर है लंबी लंबी लाइने लग रही है जिसे की देश का युवा अपने घर कुछ आमदनी लेके आए इसराइल जाके जहां पे सर युद चल रहा है सर लगातार MSMEs जो एक रोजगार देने में सक्षम होती हैं सर इंटरप्राइसेज सर लगातार इसमें भी गिरावट आ रही है सर सर दो साल में पिछले दो साल में लगभा 14,000 ऐसे उद्योग पती सर भारत छोड़के चले गए हैं जो सक्षम थे सर यहां पर इंडस्ट्री लगाने में यहां के युवाओं को रोजगार देने में सर लगभा 14,000 ऐसे लोग टाक्स टेरिर्रिस्म के तहित भारत छोड़के चले गए हैं सर महलाओं की बात करी जाए सर तो लगातार महलाओं की स्थिती उत्तर प्रदेश हो या पूरा भार हो सर लगातार महलाओं के साथ अफराद बढ़ रहे हैं और इसका संज्ञान सरकार ना देश की ले रही है ना प्रदेश की ले रही है सर जहां इस सरकार सक्षम आगनवाडिया पोशन की बात कर रही है वहीं सहयुक्त राक्ष्ट की रिपोर्ट आई है जहां भारत में पो से ये पॉश्रे काना बाहर है. सर इसी के साथ, सर वेस्टिंग का मामला हो, सर चोटे-चोटे शिशुओं में वेस्टिंग और संस्टिंग के मामले होते हैं, सर भारत इन मामलों में भी उच्चुतम है. सिस्टाट बेल फोर में? यस. सर जहां नारी वंदन विदेग बिल लेकर आई है, और हम सभी ने इसका पूरा समर्थन किया था, लेकिन यह सरकार अती पिछडी और पिछडी महलाओ को और अबसंख्यक महलाओ को, और सर अब संख्यक महलाओं में केवल मुसल्मान महला ही नहीं आती है, हमारी कृष्चिन महलाओं भी आती है, हमारे सिक महलाओं भी आती है, इन सभी को उनका हग सम्मान और अधिकार देने में सर यह सरकार असमर्थ रही है, सर जहां किसान की बात करी जाए सर, MSP का जो वादा किया था, इस सरकार द्वारा, वो पूरा नहीं किया गया है. वहीं, sir, DAP महेंगी… मेडम हमारे पास समय काम है. Sir, please give me five minutes, sir. UP is a very important state, sir. Give me at least three minutes. अब एक minute में अपने बात कीजिए. Sir, I'm as it is saying in points. Sir, जहाँ DAP महेंगी हो रही है, जहाँ सचाई महेंगी है, sir. जहाँ इस सरकार द्वारा कोई भी सबसिडी नहीं दी जा रही है, हमारे किसान भाईयों को, sir. जहाँ फसल बीमा योजना के तहट लगबग 6 करोड 90 लाग किसानों ने पंजी करण तो किया है, लेकिन केवल 7 लाग 80,000 किसानों को इसका फाइदा मिला है, sir. Sir, जहाँ गरीब की बात की जाए आज, sir, महेंगाई दर क्या है, लगबग 10 प्रतिशत महेंगाई बढ़ गई है, सबजियों की बात हो, चाहे दूद की बात हो, चाहे सिलिंडर की बात हो, चाहे पेट्रोल की बात हो, लगातार भेंगाई बर रही है, sir, और सरकार इस सब को लेके कुछ नहीं कर पा रही है, असमर्थ है मुझे लगता है सरकार सर, अगर सरकार कहती है अपने आखड़ों में कि 25 करोड जो हमारे भारती हैं, वो मल्टी डायमेशनल पॉवर्टी से भार आए हैं एक तरफ, वहीं 80 करोड लोगों को सरकार अन दे रही सरकार इस सप्रानों का संचार नहीं हो पाया है सरकार सक्ष्राइब नहीं है वहां पे सर स्टाफ देने के लिए वहां पे सर एक्विप्मेंस देने के लिए सब्सक्राइब लास पॉइंट सर इसी बात के साथ में अपनी बात तो खताम करना चाहूंगी कि जिस अमरतकाल और स्वनकाल की बात ये कर रही है ये बहुत ही कालपनिक बाते हैं धन्यवाद्थ हैं